तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल Talk With Punit पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, ताकि जितनी भी गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशन होते हैं वो सभी आपको मिलते रहें। मैं रोजाना आपके लिए गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशंस लाता रहता हूँ, साथ ही उससे रिलेटेड एग्जाम पैटर्न और लास्ट ईयर्स के पेपर्स भी आपको प्रोवाइड करता हूँ। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं इस वीडियो को। तो फ्रेंड्स, आज के इस नोटिफिकेशन में हम बात करने वाले हैं इंडियन कोस्ट गार्ड की वैकेंसी के बारे में, और यहाँ पे जो पोस्ट है वो आपकी असिस्टेंट कमांडेंट के पदों पर यहाँ पर आपकी भर्ती होने वाली है। तो दो हज़ार बीस की सबसे बड़ी वैकेंसी है। तो आज इसका सारा डिटेल मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दूंगा, तो वीडियो को पूरा देखना है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो ऑर्गेनाइजेशन है वो आपका इंडियन कोस्ट गार्ड यानी कि आई सी जी के अंदर आपकी यहाँ पे वैकेंसी आई हुई है। और सबसे बड़ी बात क्या है कि आप किसी भी स्टेट से कोई भी कैंडिडेट्स, ठीक है, ऑल इंडियन कैंडिडेट्स किसी भी स्टेट से अप्लाई कर सकते हैं। और इसका जो एप्लीकेशन मोड है इसके लिए आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, ठीक है। और पोस्ट यहाँ पे क्या है, असिस्टेंट कमांडेंट की पोस्ट है, ये आपका ग्रुप ए का पोस्ट है, ठीक है। बात करें यहाँ पर अगर हम वैकेंसी के बारे में तो यहाँ पर टोटल पच्चीस पोस्ट है असिस्टेंट कमांडेंट की। और यहाँ पे जो आपको सैलरी पैकेज मिलता है वो आपका लेवल सेवन के अकॉर्डिंग, ठीक है, सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग जो आपका सैलरी है वो आपका छप्पन हज़ार एक सौ रुपये पर मंथ आपको यहाँ पे सैलरी मिलता है अकॉर्डिंग टू ऑफिशियल नोटिफिकेशन, ठीक है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन में छप्पन हज़ार एक सौ रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिलेगा, ऐसा लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपको यही सैलरी मिलने वाला है। और सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पर नो एप्लीकेशन फ़ीस है, किसी भी कैटेगरी के किसी भी कैंडिडेट्स को कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे नहीं देना है। तो ये सबसे अच्छी बात है कि ये जो फॉर्म है फ्री ऑफ कॉस्ट है। बात कर लें अगर हम कैटेगरी वाइज वैकेंसी के डिटेल की, तो टोटल यहाँ पे पच्चीस सीटें हैं। और कैटेगरी वाइज अगर हम डिफाइन करें तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो अनरिजर्व के अंदर छः सीटें हैं, एस सी वालों के लिए पाँच सीटें हैं और एस टी की यहाँ पे चौदह सीटें हैं। टोटल मिलाकर के कितनी सीटें हैं, पच्चीस सीटें हैं यहाँ पर असिस्टेंट कमांडेंट की इंडियन कोस्ट गार्ड के अंदर। वहीं अगर हम बात करें एज लिमिट की, तो यहाँ पर सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात जो है आपको यहीं पे ध्यान देना है कि यहाँ पे जो वैकेंसी आई है इंडियन कोस्ट गार्ड की असिस्टेंट कमांडेंट की, यहाँ पे जो एज लिमिट डिफाइन किया हुआ है वो आप देख सकते हैं एक जुलाई उन्नीस सौ छियानवे से लेकर के तीस जून दो हज़ार के अंदर में अगर आपका डेट ऑफ बर्थ आता है तभी आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, एक जुलाई दो हज़ार बीस, अगर आपका जन्म एक जुलाई दो हज़ार बीस को हुआ है तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, या फिर अगर आपका जन्म तीस जून दो हज़ार बीस में हुआ है तो भी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और इन दोनों के बीच में यानी कि एक जुलाई से तीस जून दो हज़ार तक, इसके बीच में भी अगर आपका डेट ऑफ बर्थ आता है तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यही है कि डेट ऑफ बर्थ आपका इसी के अंदर आना चाहिए, ठीक है। अगर आपका इकतीस जून भी है तो भी आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते, और अगर आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर अगर हम बात करें तीस जून का तो भी आप इस फॉर्म को नहीं भर पाएंगे, ठीक है।
तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, एक जुलाई उन्नीस सौ छियानवे से तीस जून दो हज़ार बीस के अंदर में अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है तभी आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका एज लिमिट यहाँ पे आपका क्लियर हो गया। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, सारा डिटेल आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो अब बात करते हैं इंडियन कोस्ट गार्ड की एलिजिबिलिटी कैटेगरी के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे जो असिस्टेंट कमांडेंट का जो पोस्ट है, यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन मांगा हुआ है वो आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए और साथ में आपके पास बैचलर डिग्री भी होना चाहिए, ठीक है। तो एलिजिबिलिटी कैटेगरी को यहाँ पे हम ध्यान से पढ़ेंगे, candidate should have bachelor degree, ठीक है। आपके पास बैचलर डिग्री होना चाहिए विद पचपन परसेंट मार्क्स, ठीक है। अगर आप पास आउट हैं तो भी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं और अगर आप बैचलर डिग्री कर रहे हैं तो भी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। लाइक एग्जांपल अगर यहाँ पे दिया हुआ आप देख सकते हैं, first semester to eight semester for B E B Tech वाले कैंडिडेट्स इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अगर आप फर्स्ट ईयर और लास्ट ईयर के बीच में पढ़ रहे हैं, बैचलर डिग्री कर रहे हैं, तो भी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पे जो मैथ और फिजिक्स मांगा हुआ है ये आपका ट्वेल्थ में होना बहुत ज़रूरी है। सपोज अगर आपने आर्ट्स से कर लिया, ठीक है, ट्वेल्थ आपने आर्ट्स से कर लिया तो आप यहाँ पे नहीं भर पाओगे, क्योंकि यहाँ पे मैथ्स और फिजिक्स यहाँ पे रिक्वायरमेंट है और मैथ्स फिजिक्स आपका होना चाहिए ट्वेल्थ के अंदर, ठीक है। और ट्वेल्थ आपका कम से कम सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ आपने पास किया होना चाहिए, तभी आप एलिजिबल यहाँ पे माने जाओगे, अदरवाइज आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे, ठीक है। तो एलिजिबिलिटी कैटेगरी के लिए यहाँ पे ध्यान से आपको पढ़ना है, ठीक है। और मैं आपको डिटेल के लिए इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन दे दूंगा, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन मिल जाएगा, उसको आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा और अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। वहाँ पर आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा वो आपका ध्यान दीजिएगा, पहले आपका रिटन टेस्ट होगा, ठीक है। सबसे पहले क्या होगा कि जो आपका मार्क्स के बाद क्या होगा ना, पहले आपका एक मेरिट लिस्ट तैयार हो जाएगा, ठीक है। जो भी कैंडिडेट्स सिक्सटी परसेंट के अंदर में आते हैं उनकी एक मेरिट लिस्ट तैयार हो जाएगी और उसके बाद आपका एक रिटन टेस्ट होगा, ठीक है। Then आपका इंटरव्यू होगा, पी ई टी जिसको हम लोग फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट बोलते हैं, ठीक है, पी एफ टी और मेडिकल वगैरह होगा। इसके बाद आपका ज्वाइनिंग, ठीक है। तो बात आती है रिटन टेस्ट की। तो रिटन टेस्ट सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे रिटन टेस्ट में कैसा पैटर्न आएगा, कैसे क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है, और किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, वो सारा कुछ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में लेकर के आऊँगा। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिएगा जिनको भी इसका सिलेबस चाहिए, ठीक है, कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको सिलेबस प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। जॉब लोकेशन की बात करें तो ऑल ओवर इंडिया आपकी पोस्टिंग होगी, ठीक है, किसी भी स्टेट से कोई भी कैंडिडेट फॉर्म को फिलअप कर सकता है, ठीक है। बात कर लेते हैं अगर हम डेट के बारे में, तो यहाँ पे जो डेट है इक्कीस दिसंबर से आप लोग सत्ताईस दिसंबर तक इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं दो हज़ार बीस के अंदर, ठीक है। तो इक्कीस दिसंबर जल्दी आने वाला है, तो वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर, ताकि आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं उन सभी को इस वैकेंसी के बारे में जानकारी हो सके और वो भी इसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सके। तो बात कर लेते हैं कैसे अप्लाई करना है। तो दोस्तों अप्लाई करना बड़ा सिंपल है, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन मैंने दिया है, इसको डाउनलोड करना है और अच्छे से पढ़ना है। अगर कोई भी डाउट होता है तो मुझे कमेंट करना है, मैं आपके डाउट को क्लियर कर दूंगा, आपके कमेंट का रिप्लाई दे दूंगा, ठीक है।
उसके बाद ही इस फॉर्म को फिलअप करना है। फॉर्म को फिलअप करते वक्त भी अगर आपको किसी प्रकार का कोई भी डाउट होता है तो आप लोग कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपके अप्लाई now का लिंक भी मिल जाएगा, वहाँ पे जाकर के आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। तो सारे important links, official notification, apply now का लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जा करके एक बार चेक कर लीजिए। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल Talk With Punit पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा ताकि जितने भी गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशन होते हैं वो सभी आपको मिलते रहें। तो किसी भी प्रकार की गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशन को पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारे साथ हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं। सारे लिंक्स आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो अभी के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, मैं फिर मिलूंगा एक नई वैकेंसी के साथ, एक नए नॉलेज के साथ। तो अभी के लिए गुड बाय, जय हिंद।